देख सकते हैं हमारा बर्नर कितना जला हुआ है और एक घरेलू जुगाड़ से हो जाएगा ये बिल्कुल नया सा। तो कैसे होगा उसके लिए वीडियो में बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊँगी किस तरह से आप घर पे जला हुआ बर्नर को क्लीन कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। देखिए, हम लोग Gas stove पे खाना बनाते हैं तो सबसे ज़्यादा जलने वाला पार्ट होता है वो है हमारा बर्नर। देखिए बर्नर कैसा जल चुका है, आगे से भी देखिए पीछे से भी। एक्चुअली ये होता है पीतल का, येलो कलर का होता है, बट इसका कलर देखिए कैसा हो गया है, ये बिल्कुल लोहे के जैसा हो गया है। वैसे ही दूसरा हमारा बर्नर को दिखाती हूँ मैं आपको, देख सकते हैं ये कैसा कैसा हो चुका है, कैसा रहता है नए में। नए में एकदम पीतल का रहता है, एकदम येलो कलर का होता है, लेकिन जलने के बाद ये इसका एक्चुअल कलर गायब हो चुका है और ये पूरा ब्लैक सा हो गया है। ऐसे तो ये साफ़ करने में बहुत दिक्कत होती है, लेकिन एक मैं आज ऐसा जुगाड़ बताऊंगी जिससे आप ये बिल्कुल आसानी से साफ़ कर सकते हैं। इसको बस एक ट्रिक लगाना है और इससे बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। जो एक्चुअल कलर होता है ना, जो पीतल का कलर होता है येलो, वैसा हो जाएगा ये। तो चलिए आपको वीडियो में बताते हैं कि किस तरह से इसको क्लीन करना है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, हमें एक सोल्यूशन बनाना है, उसके लिए हमें चाहिए कटोरी। कांच के कटोरी लीजिए या प्लास्टिक के कटोरी लीजिए, स्टील के कटोरी नहीं लेना है। और ये लेने के बाद ना इसमें हमें डालना है विनेगर। विनेगर इतना डालना है जिसमें आप बर्नर को डीप कर सके। विनेगर डालने के बाद इसमें डालना है नमक। देखिए दो चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे हम। और नमक ऐड करने के बाद ना इसको घोल लेंगे अच्छे तरीके से। नमक को अच्छे से घोल लेंगे। देखिए जैसे मैंने घोल दिया। अब मैं ना एक ही बर्नर आपको क्लीन करके दिखाऊंगी और दूसरे में फ़र्क दिखाऊंगी कि कैसा है। और इसको इसमें डिप कर देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो इसको आप ओवरनाइट डाल दीजिए और सुबह साफ़ करेंगे ना तो बहुत आसानी से साफ़ हो जाता है। अगर टाइम नहीं है तो इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको इस तरह से डिप करके छोड़ दीजिए। उसके बाद मैं कैसे क्लीन करती हूँ वो भी आपको दिखाऊंगी। देखिए दस मिनट हो चुका है और मैं अब ज़्यादा देर तक वेट नहीं कर सकती। ज़्यादा देर वेट करेंगे तो ये और ज़्यादा अच्छे से क्लीन होता, बट मेरे पास अभी टाइम नहीं है तो मैं अभी अभी क्लीन करके दिखाऊंगी आप लोगों को। देखिए इसके लिए हमें दो चीज़ चाहिए, एक स्टील वाला जूना और एक ब्रश। तो इसको इस तरह से निकाल लेंगे इसमें से। और देखिए अभी मतलब सिर्फ ऐसे ही निकाला मैंने, इसमें कुछ किया नहीं है, तब देखिए कितना क्लीन हो चुका है इतना। अब इसको इस तरह से हल्के हाथों से ही घिसेंगे। ओवरनाइट छोड़ दो ना तो बहुत आसानी से क्लीन हो जाता है, इतना भी मेहनत नहीं करना पड़ता है। बट मेरे पास उतना भी टाइम नहीं है तो इसी वजह से मैं अभी आपको दस मिनट के अंदर ही इसको क्लीन करके दिखाती हूँ। इसमें डिप कर देंगे इसको और इस तरह से धोते रहेंगे।
अभी ये अच्छे से फूला नहीं है, इसलिए थोड़ा सा मेरे को हाथ जोर लगाना पड़ रहा है। अगर मैं इसको ओवरनाइट छोड़ देती या फिर एक घंटा भी छोड़ देती ना तो बहुत आसानी से छूट जाता और बहुत आसानी से एकदम येलो हो जाता। देखिए करीब दो मिनट के करीब घिस दिया है इसको और देख सकते हैं कितना क्लीन हो चुका है। देखिए पीछे भी कितना क्लीन हो चुका है। ये पूरा अभी साफ़ नहीं हुआ है, घिसने के बाद देखिए काफ़ी हद तक साफ़ हो गया है, पूरा पीला पीला हो गया है, जैसे पीतल वाला होता है उस तरह से रह हो गया है ये।
और दो मिनट अगर मैं।
तो इसको मैं धो के दिखाती हूँ। और ये विनेगर फेंकेंगे नहीं, जो दूसरा वाला बर्नर था ना उसको इसमें डिप करके ओवरनाइट छोड़ देंगे। कल सुबह इसको धोऊंगी, तो इसको धो देती हूँ मैं। तो देख सकते हैं काफ़ी हद तक साफ़ हो चुका है और कितना क्लीन हो गया है। कैसा काला सा था अब कैसा हो गया है। देखिए दोनों बर्नर में फ़र्क देखिए कितना फ़र्क है ना। अगर ये मैं 10 मिनट सिर्फ छोड़ी थी इसमें डिप करके और इसको मैं ओवरनाइट रख दूँगी अभी ये क्लीन करने के बाद। आप देख सकते हैं फाइनल रिजल्ट ये कैसा था, ये ऐसा था, ऐसा हो गया है। अब पहले ये बिल्कुल काला था, अब मैंने थोड़े टाइम के लिए इसको डिप किया था इसी वजह से इतना साफ़ हुआ है। अब मैं ये जो बचा हुआ है ना और ये जो बचा हुआ विनेगर है इसमें ही डिप करके इसको रात भर के लिए रख दूँगी, तो ये बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगा और हमारा दूसरा इसको वेस्ट नहीं हुआ, ये इसी से हो जाएगा काम। ये थोड़े टाइम के लिए रखा था फिर भी इतना साफ़ हो गया, पीला हो गया, पहले काला था बिल्कुल। तो आप लोग भी इस तरह से आप अपने घर पर ट्राई कर सकते हैं, अपने बर्नर को साफ़ कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।